अगले माह से sarson की फसल आना शुरू हो जाएगी। कृषि विभाग के अनुमान के अनुसार देश में पहली बार रिकॉर्ड फसल उतरने जा रही है। इससे तेल उद्योग में घबराहट है। यही कारण है कि सोयाबीन के भाव घटते जा रहे हैं। दूसरी ओर सोया डीओसी का निर्यात पड़तल नहीं लगने से बंद है। सोया डीओसी में लोकल एवं आसपास के देशों की मांग निकल सकती है। इसके अलावा नहीं, इस वजह से प्लांटों में स्टॉक बढ़ सकता है। यदि सोयाबीन के भाव अधिक मात्रा में टूटे तब अगले वर्ष बोवनी पर भी असर पड़ सकता है। वैसे भी भारतीय किसानों को अर्जेंटीना, अमेरिका एवं ब्राजील की फसल को देखकर उत्पादन बदलने की ओर रुख शुरू कर देना चाहिए। विशेषज्ञों का मानना है कि सोयाबीन के भाव आने वाले समय में भी कमजोर ही रहेंगे। वैसे देखा जाए तो पिछले दशकों भारतीय सोयाबीन की जो खपत होती थी, अब नहीं रही। कभी कभी विदेशी बाजारों में बड़ी तेजी आने पर लाभ भारतीय किसानों को मिल जाता है, किंतु यह अधिक लाभकारी साबित नहीं होता है। पिछले वर्षों में पाम उत्पादक देशों द्वारा रमजान की वजह से आयात रोक दिया था, जिससे सभी तेल तिलहनों के भाव सर्वोच्च स्तर पर पहुंच गए थे। उसी वर्ष सोयाबीन sarson ऊंचे भाव पर बिक गई थी। ऐसी परिस्थिति बार बार नहीं बनती है, इसलिए सोयाबीन के भाव बढ़ने की संभावना कम है। माना ये जा रहा है कि ब्राजील में सोयाबीन की कुल फसल कटकर नहीं आएगी, तब तक इसमें उत्पादन के आंकड़ों में घटबढ़ बनी रहेगी। राज्य एजेंसी डेरल के अनुसार ब्राजील के पराना राज्य में 2023 से 24 में सोयाबीन की फसल का अनुमान 2.48 मिलियन मीट्रिक टन से घटकर 19.24 मिलियन मीट्रिक टन कर दिया गया। यह शुरुआती अनुमान से 14 प्रतिशत कम है। लोकल में सोयाबीन की हालत आए दिन खराब होती जा रही है। प्लांट वाले खरीदी भाव घटाते जा रहे हैं। फरवरी माह के मध्य तक यही स्थिति रहने की संभावना जताई जा रही है। अर्थात फरवरी माह तक भारत में भी सोयाबीन भाव की यही स्थिति रहेगी। अमेरिकी कृषि विभाग सेवा की रिपोर्ट में ब्राजील 2023-24 सोयाबीन सीजन के लिए उत्पादन अनुमान 2022 से 23 की तुलना में 30 लाख टन बढ़कर 1610 लाख टन होने का अनुमान लगाया गया था, लेकिन अल नीनो की वजह से सूखा और गर्म मौसम के साथ मिट्टी में नमी कम होने से उत्पादकता पूर्व अनुमान के मुकाबले कम रहने की संभावना है, जिससे अब उत्पादन अनुमान घटाकर 1350 लाख टन लगाया जाने लगा है। यूएसडीए की इस रिपोर्ट के बाद भी अभी बाजार में असमंजस्य की स्थिति है। ब्राजील अमेरिका को पीछे छोड़ विश्व का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश हो गया है। वर्ष 2023 से 24 के दौरान ब्राजील से सोयाबीन का निर्यात अमेरिका से 4.70 करोड़ टन की तुलना में 9.90 करोड़ टन निर्यात होने की भविष्यवाणी की गई। इसमें से अधिकांश सोयाबीन चीन की निर्यात होने का अनुमान है। ब्राजील सोयाबीन उत्पादक देश की श्रेणी में प्रथम आ गया है। ब्राजील में सोयाबीन के भाव कम होने के कारण अन्य देशों खासकर भारत में सोयाबीन के भाव पर बड़ा असर पड़ा है। इस समय ब्राजील में सोयाबीन के भाव 38 से 40 डॉलर अर्थात तीन हजार एक सौ अट्ठावन से तीन हजार तीन सौ चौबीस से रुपये प्रति क्विंटल के लगभग हैं।
मंडियों में सोयाबीन बेस्ट 4700 से 4750, एवरेज 4500 से 4600, sarson निमाड़ी 6300 से 6500, रायडा 4800 से 5000 रुपए प्रति क्विंटल के भाव बोले जा रहे हैं। ऐसे में जानकारों का मानना है कि सोयाबीन में तेजी फरवरी के बाद ही बन सकती है। Bureau report, Market Times TV.